बच्चे की हमेशा यही मंशा रहती है कुछ शिक्षक हमें कोऑपरेट करेंगे।
बच्चों ने पढ़ा लिखा तो नहीं है, लेकिन पैसे रख के वो लालच देना चाहते हैं कि शायद टीचर उन्हें पास कर दें।
आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखाएंगे कि Board Exam की copy kaise check hoti hai, Examiner आपके copy में क्या देखकर नंबर देते हैं और क्या देखकर नंबर कट कर लेते हैं, और कभी-कभी तो स्टूडेंट को फेल भी कर देते हैं। तो यहाँ पे हम आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखा रहे हैं कि कैसे Board Exam की copy check करते हैं और क्या देखकर ज्यादा नंबर देते हैं, क्या देखकर कम नंबर देते हैं। अगर आप लोग Board Exam की copy में पैसे रखे हैं तो आपको नंबर मिल रहे हैं या नहीं, अगर मिल रहे हैं तो कितना मिल रहे हैं, सब कुछ यहाँ पे लाइव प्रूफ आपको दिखाने वाले हैं। आप ध्यान से इस वीडियो को देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। copy check करने से पहले Examiner आपके copy को देखते हैं कि आपने copy में पूरे पेज लिखे हैं या आधे अधूरे लिखे हैं, यानी आप पूरा पेज लिखे हैं या copy पेज छोड़ के लिखे हैं। यानी एक बार देख लिया जाता है कहीं बीच के दो तीन पेज खाली तो नहीं छूटे गए हैं ना बच्चे का या बच्चे की। तो ये सब टीचर पहले देख लेते हैं, क्योंकि कभी-कभी जल्दबाजी में बच्चे के कोई पेज खाली छूट जाता है और कहीं-कहीं यह गलती समझ बैठते हैं टीचर जी कि बच्चे ने यहीं पे लास्ट कर दिए हैं और इसके आगे वो copy check नहीं करते हैं। तो ऐसे में बच्चे के साथ नाइंसाफी होता है। तो इसलिए टीचर ने पूरे पेज को अच्छे से देख लेते हैं ताकि पता चले बच्चे ने कहां कहां लिखा है और कहां कहां पेज खाली छोड़ा है। तो यहाँ पे बिल्कुल लाइव प्रूफ दिखा रहे हैं कि Examiner जब भी आपके copy को Check करते हैं मात्र तीन चीज देखकर नंबर देते हैं। जी हाँ, मात्र तीन चीज वो देखते हैं और आपको नंबर देते हैं। अगर आप लोग Board Exam की copy में ये तीन चीज किए हो तो आपको फुल मार्क देंगे, आपका एक भी नंबर कट नहीं करेंगे। बट आपके copy में ये तीन चीज होना चाहिए। फर्स्ट, आपके अपनी Exam Copy में ज्यादा काट पीट नहीं होनी चाहिए। अगर आपका हैंडराइटिंग खराब है तो ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें एक से तीन पेज तक साफ साफ लिखने की, कुछ इस तरीके से। इस बंदे का उतना भी हैंडराइटिंग अच्छा नहीं है, फिर भी इन्होंने साफ साफ लिखा है तो देखने में अच्छा लग रहा है, Examiner खुश हो जाएंगे, आपसे इंप्रेस हो जाएंगे। लेकिन अगर आप शुरुआती एक से तीन पेज में कट क्रॉस कर देते हो तो देखने में अच्छा नहीं लगेंगे, Examiner के सामने नेगेटिव इंप्रेशन जाएंगे और आपसे नाराज हो जाएंगे, गुस्से हो जाएंगे और फिर नंबर कट कर लेंगे। तो आपको ध्यान रखना है, अगर आपका हैंडराइटिंग खराब है तो एग्जाम में एक एक पेन की दूरी बना के शब्द को लिखते जाएं, ट्रस्ट मी आपका हैंडराइटिंग अच्छे दिखेंगे। तो आपको साफ सुथरा लिखना है कुछ इस तरीके से। तो आपको जो क्वेश्चन का आंसर अच्छे से आता है copy के पहला पेज में उसी को लिखेंगे। कोशिश करें सही सही उत्तर लिखने की, बिल्कुल साफ साफ लिखने की, because first impression is the last impression. By chance कोई शब्द गलती हो जाए तो अगर भीड़ में गलती हुए हैं, आई मीन ज्यादा शब्दों के बीच गलती हुए हैं, तो उसे कुछ नहीं करना है, छोड़ देना है, जैसे है वैसे रहने देना है।
Because examiner उतना ध्यान से copy check नहीं करते हैं। अगर शुरुआत या लास्ट में गलती हुए हैं तो आपको सिर्फ इस तरह से कट करना है, ना कि ज़्यादा ओवर राइटिंग करना है। नंबर टू, सपोज आपको जो क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है तो आप उसे छोड़ देते हो, बट आपको छोड़ना नहीं है क्योंकि छोड़ेंगे तो कुछ भी नंबर नहीं मिलेंगे। तो आपको उसी क्वेश्चन से रिलेट मिलता जुलता गलती सलती लिख देना है। अगर मिलता जुलता भी याद नहीं है तो आपको किसी दूसरे क्वेश्चन का आंसर वहां पे लिख देना है, because examiner खुद कहता है कि बच्चे की copy खाली पेज नहीं होनी चाहिए, उसमें कुछ ना कुछ लिखी होनी चाहिए। और हाँ, ध्यान रहे ये काम आपको copy के शुरुआत एक से तीन पेज में बिल्कुल भी नहीं करना है। नंबर थ्री, अगर आप लोग copy में कुछ फालतू वर्ड लिख देते हो, जैसे गाना, शायरी, लव स्टोरी, लाइक टीचर जी को कसम दे देना कि अगर आप मुझे पास नहीं करेंगे तो मैं सुसाइड कर लूंगा, मैं बहुत गरीब घर से हूँ, तो ये सब copy में लिखेंगे तो एक भी नंबर नहीं मिलेंगे। ये सब फालतू बेकार शब्द लिखने से अच्छा है डिस्क्रिप्शन या कमेंट में देखें, सभी विषय में पास होने की ट्रिक है, आप सीख लीजिए। copy में पैसे बिल्कुल नहीं होनी चाहिए।